नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। एंड गाइस, HP GK का काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक आज हम आपके साथ स्टडी करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ से कोई भी टेस्ट हो हमेशा क्वेश्चन आते ही आते हैं। ओके, कल हमने आपके साथ मुख्यमंत्री एंड राज्यपाल से रिलेटेड क्वेश्चंस पढ़े थे एंड uh, उनकी थ्योरीज को स्टडी किया था। क्वेश्चन हम आज आपके लिए लेकर आए हैं। यहाँ पे इसके बाद एमसीक्यू है आपके लिए, जो कि वीडियोस हमने प्रीवियस में पढ़ी है उन सभी से रिलेटेड। ओके, तो जल्दी से थ्योरीज को कवर करते हैं एंड उसके बाद चेक करते हैं कि कितने क्वेश्चन आपको यहाँ से आ सकते हैं। सो फर्स्टली चलते हैं लोकसभा में। तो हिमाचल प्रदेश में लोकसभा की कितनी सीटें हैं, क्वेश्चन डायरेक्टली यहाँ से आ जाता है। कितनी सीटें हैं? चार सीटें, मंडी, कांगड़ा, हमीरपुर एंड शिमला। शिमला सीट जो है वो अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है, ये आपको पता होना चाहिए। ओके, जो कितनी सीटें हैं? चार सीटें हैं, मंडी, कांगड़ा, हमीरपुर एंड शिमला। जो शिमला है वो एसटी के लिए, सॉरी एससी के लिए जो है आरक्षित है एंड जो मंडी लोकसभा क्षेत्र है वो क्षेत्रफल की दृष्टि से हिमाचल प्रदेश में सबसे अधिक है एंड यह हिमाचल प्रदेश के क्षेत्रफल का सिक्सटी परसेंट है। ओके, एंड थोड़ा सा इतिहास इसका, 1952 ईस्वी में पहले लोकसभा चुनाव में हिमाचल प्रदेश से तीन सदस्य लोकसभा में चुनकर भेजे थे। पहले कितने गए थे? सबसे पहले आपके पास केवल तीन सदस्य गए थे एंड 1952 में तीन निर्वाचन क्षेत्र थे। कौन कौन से? महासू, मंडी, चंबा, चंबा सिरमौर। ओके, तो हिमाचल प्रदेश के जो प्रथम लोकसभा के सदस्य थे वो थी राजकुमारी अमृत कौर, मंडी से चुनी गई थी, जो देश की पहली स्वास्थ्य मंत्री बनी। देश की पहली स्वास्थ्य मंत्री कौन थी? राजकुमारी अमृत कौर। और पहली लोकसभा सदस्य भी यही थी हिमाचल से। एंड राजा अनंत चंद हिमाचल प्रदेश से लोकसभा के लिए चुनने जाने वाले प्रथम निर्दलीय सांसद थे। प्रथम निर्दलीय सांसद कौन थे? राजा अनंत चंद। एंड 1957 में हिमाचल प्रदेश से लोकसभा के चार, तो लोकसभा के चार चुने गए एंड 1962 में भी चार एंड 1967 में सिक्स एंड 1972 में फोर सीटें। ओके, सो केवल एक था, उसमें आपके पास कितने थे? 1967 में जो है सिक्स मेंबर थे। ओके, उसके बाद दोबारा से आपके पास फोर हो गए। एंड प्रत्येक लोकसभा चुनाव क्षेत्र के अंदर कितने सतारह विधानसभा क्षेत्र आते हैं? कितने? सेवनटीन। तो टोटल सीटें आपके पास कितनी होती है? Sixty eight. Krishnadutt Sultanpuri ने शिमला लोकसभा क्षेत्र से लगातार छः साल जो है चुनाव जीते हैं। किसने? कृष्णदत्त सुल्तानपुरी ने। एंड आपके पास यहाँ पे डिटेल दी गई है कि किसमें कितने क्षेत्र हैं। तो ये तो आपको बता दिया कि सेवनटीन क्षेत्र हैं हर एक के अंडर। जैसे शिमला हो गया, शिमला के अंदर सेवनटीन, कांगड़ा, हमीरपुर, मंडी, इन सभी में जो है सेवनटीन सेवनटीन जो है आपके पास प्रेजेंट हैं। ओके, जैसे कि यहाँ पे आपके पास शिमला में कौन कौन से हैं, सिरमौर में पाँच होंगे, सोलन, शिमला, ओके, इन सभी में सिरमौर में सात हैं। फिर अगर बात करते हैं कांगड़ा की, तो कांगड़ा के अंदर चंबा, कांगड़ा, ओके, एंड सबसे ज़्यादा अगर देखो कांगड़ा में सैंतीस जो हैं आपके पास जो एमएलए जिन्हें हम कहते हैं, okay, member of lower assembly या लिंग्विस्टिकल असेंबली, तो उसके थर्टीन हैं, तो टोटल सेवनटीन। हमीरपुर में हमीरपुर, ऊना, बिलासपुर, कांगड़ा के दो यहाँ पे आते हैं। मंडी के मंडी, किन्नौर, लाहौल स्पीति, चंबा, शिमला, तो जैसे पांगी हो गया, रामपुर हो गया, लाहौल हो गया, ओके। तो ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कौन सी विधानसभा क्षेत्र से ये संबंध रखते हैं, एंड इस तरह के क्वेश्चन आए भी थे। या आपके पास प्रीवियस डाटा है, करंट डाटा नहीं है। अब बात करते हैं राज्यसभा की। लोकसभा की हो गई तो राज्यसभा की तीन सीटें हैं। एंड हिमाचल प्रदेश में प्रथम जो बार चुने गए थे वो थे नाइनटीन फिफ्टी टू में प्रतिनिधित्व करने का अवसर मिला चिरंजीव लाल वर्मा। इन 1952 में हिमाचल प्रदेश का राज्यसभा में प्रतिनिधित्व करने वाले पहले व्यक्ति थे। कौन थे? चिरंजीव लाल वर्मा जी पहले व्यक्ति थे। एंड 52 टू 58 तक कांग्रेस की तरफ से राज्यसभा में हिमाचल के सांसद रहे। अनंत चंद राज्यसभा में प्रतिनिधित्व करने वाले प्रथम निर्दलीय थे। एंड ये 58 से 64 तक राज्यसभा के सदस्य रहे। लीला देवी हिमाचल प्रदेश की प्रथम महिला थी जो कि राज्यसभा की मेंबर बनी। ओके, एंड 56 से 92 तक राज्यसभा के कोई सदस्य नहीं थे। एंड रोशन लाल जो थे वो लगातार तीन बार जो है आपके पास हिमाचल प्रदेश का प्रतिनिधित्व कर चुके हैं राज्यसभा में। एंड हिमाचल प्रदेश किसी भी राज्यसभा सदस्यों के लिए यह सर्वाधिक अवधि है जिन्होंने तीन बार जो है वहाँ पे बने थे वो। एंड वह अठारह वर्ष तक राज्यसभा के सदस्य रहे थे, क्योंकि आपको पता है राज्यसभा का कार्यकाल छः साल का होता है। एंड ये आपके पास ओल्ड डाटा है सारा का सारा। एंड नेक्स्ट आता है अनंत चंद हिमाचल प्रदेश के पहले सांसद थे एंड जिन्होंने संसद के दोनों सदनों में हिमाचल का प्रतिनिधित्व किया। वे राज्यसभा और लोकसभा के में निर्दलीय सदस्य थे। ओके, चंद्रेश कुमारी हिमाचल प्रदेश की प्रथम महिला थी जो कि प्रदेश का नेतृत्व जिन्होंने लोकसभा तथा राज्यसभा में दोनों में कर चुकी है। उसके बाद आती है विधानसभा, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो 66 सीटें हैं टोटल, जिसमें आपके पास 20 विधानसभा क्षेत्र जो हैं आरक्षित हैं आपके पास, एंड 17 विधानसभा क्षेत्र अनुसूचित जाति तथा 3 विधानसभा क्षेत्र जो है अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित हैं। एंड कांगड़ा जिले में प्रदेश की जो विधानसभा की सबसे अधिक सीटें हैं वो है 15। एंड किन्नौर लाहौल स्पीति में विधानसभा के मात्र एक एक क्षेत्र हैं जो कि अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित हैं। बाकी इन्होंने यही बात सही है। क्षेत्रफल की दृष्टि से शिमला एससी सुरक्षित विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र का सबसे छोटा निर्वाचन क्षेत्र है एंड लाहौल स्पीति जो है वो सबसे बड़ा है, सुरक्षित विधानसभा क्षेत्र का सबसे बड़ा। एंड क्षेत्रफल तेरह हज़ार आठ सौ पैंतीस किलोमीटर एंड लाहौल स्पीति विधानसभा क्षेत्र की दृष्टि से सबसे छोटा है। एंड किन्नौर जिले का का की मतदान केंद्र हिमाचल प्रदेश का सबसे छोटा मतदान केंद्र है। यहाँ केवल 16 पंजीकृत मतदाता हैं। कहाँ पे? किन्नौर जिले का जो का मतदाता केंद्र है। एंड लाहौल स्पीति का जो हिक्किम एशिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र है, इसकी जो हाइट है वो पंद्रह हज़ार फुट है। एंड लाल चंद्र स्टोक जो है उन्नीस सौ बतालीस में विधानसभा चुनाव में ठियोग का प्रतिनिधित्व किया एंड उनकी पत्नी विद्या स्टोक ने 82, 85, 90, 98, 2003 में विधानसभा का प्रतिनिधित्व किया था। पति पत्नी द्वारा प्रदेश के किसी क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करने का प्रथम अवसर था। तो यहाँ पे आपके पास सीटें हैं कि किसमें कितनी सीटें हैं, तो आपको इसका एक बेसिक सा आइडिया होना चाहिए। कांगड़ा में 15 है, 3 जो है रिजर्व्ड है फॉर एससी के लिए। ओके, जैसे बैजनाथ, धर्मशाला, देहरा, तो ये जो नाम है आपके पास, आपको इनका आइडिया होना चाहिए क्योंकि आपको डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है ज्वालामुखी किस विधानसभा क्षेत्र के अंडर आपके पास आता है, कांगड़ा के अंदर आएगा, कौन सी डिस्ट्रिक्ट के अंदर आ रहा है। ओके, जैसे मंडी हो गया, शिमला हो गया, तो ये क्वेश्चन आपके पास आते हैं, तो ये आपको पता होने चाहिए। ओके, एंड नेक्स्ट हमारे पास यही सारी डिटेल इन्होंने यहाँ पे बताई हुई है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट यहाँ से ले सकते हैं। बेसिकली आपको ये पता होना चाहिए बेसिकली this कितनी एससी की सीटें कहाँ पे है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आता है, डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा चंबा में एससी के लिए कितनी सीटें हैं, 1, चंबा में एसटी के लिए कितनी है, 1, या हमीरपुर में एससी के लिए कितनी है, 1, या टोटल कितनी है, 5। ओके, तो ये क्वेश्चन डायरेक्टली आपके लिए यहाँ पे पूछा जाता है, विधानसभा की सीटें किस डिस्ट्रिक्ट में कितनी है।
तो यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल आपके लिए विधानसभा अध्यक्ष के लिए है। तो जसवंत राव हिमाचल प्रदेश के पहले अध्यक्ष थे एंड उन्नीस सौ बावन से सिक्सटी फिफ्टी सिक्स तक विधानसभा अध्यक्ष बने। ठाकुर सेन नेगी जो थे हिमाचल प्रदेश विधानसभा में सबसे अधिक अवधि तक अध्यक्ष रहे एंड वो seventy nine, eighty two eighty two से एटी फोर, नाइन्टी से नाइन्टी थ्री बार तीन बार अध्यक्ष बने। एंड श्रवण कुमार जो है 1977 से 1979 तक जो है केवल दो वर्षों तक अध्यक्ष रहे। एंड विद्या स्टोक जो है विधानसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष थी जो कि 85 से 90 तक रही। ये आपके पास इन सभी की लिस्ट है। ओके, एंड नेक्स्ट बताते हैं जो आपके पास विधानसभा उपाध्यक्ष थे। तो जो पहले थे आपके पास वो थे Krishna Chandra. Okay, and next थे विधानसभा सचिव, that is called secretary. तो एन सी नंदी जो है पहले विधानसभा सचिव थे एंड वे इस पद पर सबसे कम अवधि तक रहे थे, केवल पंद्रह दिन तक। एंड ठियो के लक्ष्मण सिंह कश्यप जुलाई 87 95 तक करीब आठ वर्ष तक सबसे लंबी अवधि वाली थे। एंड चीफ सेक्रेटरी कौन थे? के एल मेहता जो है हिमाचल प्रदेश विधानसभा के पहले सचिव थे। एंड अब चलते हैं क्वेश्चन की तरफ, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, तो चलिए शुरू करते हैं। So doctor Y S Parmar Himachal Pradesh के प्रथम डैश डैश थे। तो वाई एस परमार क्या थे हिमाचल प्रदेश के प्रथम? वो थे आपके पास मुख्यमंत्री। हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो वही क्वेश्चन अगेन आ गया, Y S Parmar. And Y S Parmar पहली बार हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कब बने थे? तो वो तभी बने थे जब फर्स्ट टाइम चुनाव हुए थे 24 मार्च 1952। वाई एस परमार के नेतृत्व में एक लोकप्रिय मंत्रिमंडल ने भाग सी के हिमाचल प्रदेश में किस वर्ष कार्यभार संभाला? तो उन्होंने संभाला था आपके पास 1952। ओके, एंड नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आते हैं राज्यसभा एवं उप राज्यसभा से रिलेटेड, जो कि हमने आज आपके साथ स्टडी किए। तो पहला क्वेश्चन है, एक मार्च उन्नीस सौ बावन को हिमाचल प्रदेश का पहला लेफ्टिनेंट गवर्नर यानी उप राज्यपाल कौन था? तो वो कौन था आपके पास? Major Himmat Singh. Okay, first जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास 1971 में हिमाचल प्रदेश का प्रथम राज्यपाल कौन था? तो 1971 में कौन था आपके पास? एस चक्रवर्ती जो थे हिमाचल प्रदेश के प्रथम राज्यपाल थे। एंड निम्नलिखित में से कौन कभी भी हिमाचल प्रदेश का राज्यपाल नहीं बना है। तो कौन सा जो नहीं बना है वो है हमीदुल्ला बेग। नेक्स्ट हमारे पास लेफ्टिनेंट जनरल हिम्मत सिंह के संदर्भ में क्या कथन सही है आपके पास? तो वो हिमाचल प्रदेश के प्रथम गवर्नर यानी उपराज्यपाल थे आपके पास। बी जो है आपके पास सही है। हिमाचल प्रदेश के उपराज्यपाल के कार्यकाल पर विचार कीजिए तो आपको इनको सही क्रम में जो है लगाना है। तो सबसे पहले आएंगे आपके पास बहादुर सिंह एंड उसके बाद हमारे पास आएंगे भगवान साहेब, उसके बाद आएंगे हिम्मत सिंह। सो डी जो है आपके पास यहाँ पे इसका राइट आंसर है। सॉरी गाइस, not D, थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक हो गई। सो फर्स्ट ये जो मैंने आपको ऑर्डर बताया वो अपोजिट ऑर्डर है, ये आपके पास यहाँ पे राइट है। फर्स्ट हिम्मत सिंह थे, सेकंड भगवान साय थे, थर्ड जो थे आपके पास वो बहादुर सिंह थे। तो जो आपके पास सी है वो इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट चलते हैं जो हमने आज पढ़ा है। ओके एंड काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो चलिए शुरू करते हैं। कांगड़ा, मंडी, कुल्लू और चंबा में क्रमबद्ध कितनी विधानसभा सीटें हैं? तो अगेन वही पूछ लिया गया। कांगड़ा में अभी हमने पढ़ा था, सब मैक्सिमम थी पंद्रह सीटें थी। ओके, बट अगर देखोगे तो मंडी में टेन, यस मंडी में टेन है, कुल्लू में आपके पास चार सीटें हैं, तो ये आपके पास राइट नहीं है। डी जो है आपके पास राइट है एंड चंबा में आपके पास पाँच सीटें हैं। ओके, नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारे पास हिमाचल प्रदेश विधानसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? तो विधानसभा के पहले उपाध्यक्ष कौन थे आपके पास? तो वो थे आपके पास जसवंत राम। नेक्स्ट हमारे पास हिमाचल प्रदेश में पहली विधानसभा किस वर्ष गठित हुई? तो पहली विधानसभा आपके पास पहले चुनावों में ही गठित हुई थी। हिमाचल प्रदेश की विधानसभा में विधायकों की कितनी सीटें हैं? तो टोटल सीटें कितनी हैं? Sixty eight. And himachal pradesh की प्रथम महिला स्पीकर कौन सी है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो है आपके पास विद्या स्टोक। एंड 1982 ईस्वी में हिमाचल प्रदेश विधानसभा का अध्यक्ष कौन बना? तो 1982 में कौन बना था आपके पास? वो बने थे टी एस नेगी। एंड 1951 से 52 की पहली हिमाचल प्रदेश विधानसभा में कितने सदस्य थे? तो सबसे पहले जब चुनाव हुआ था तो हमने आपको बताया था उसमें केवल 36 सीटें जो है आपके पास प्रेजेंट थी, जिसमें 24 के साथ जो है कांग्रेस ने जीत हासिल की थी।
1967 में हिमाचल प्रदेश की विधानसभा में कितने सदस्य थे? तो 67 में वो इंक्रीज़ हो गया आपके पास एंड वो आपके पास कितने तक पहुँच गए थे? 63 तक। एंड नेक्स्ट है हमारे पास हिमाचल प्रदेश विधानसभा के प्रथम सचिव कौन थे? तो प्रथम सचिव थे आपके पास N C Nandi. And next हमारे पास सबसे अधिक पंद्रह विधानसभा सीटें कौन से ज़िले में है? कांगड़ा में। एंड हिमाचल प्रदेश में अनुसूचित जाति एससी के लिए कितनी आरक्षित सीटें हैं? तो ये हमने आपको बताया था, अभी थ्योरी पढ़ी थी सेवनटीन। एंड निम्न में से कौन सी विधानसभा सीट अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित नहीं है? तो ये हमने आपको वहाँ पे टेबल दिखाया था। एंड आपको अब वही क्वेश्चन यहाँ पे आया है कि अनुसूचित जाति के लिए कौन सी सीट जो नहीं है, यानी ओपन सीट है, वो है आपके पास घुमारवीं की। ओके, एंड नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा विधानसभा क्षेत्र कौन सा है? तो अगर क्षेत्रफल की बात करें तो लाहौल स्पीति जो है वो सबसे बड़ा है। यहाँ पे थोड़ा सा ब्लर हो गया है बट कोई बात नहीं, हम आपको पढ़ के बता देंगे। निम्नलिखित में से कौन प्रथम लोकसभा के निर्बोधी चुनाव गया? यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन है। तो यहाँ पे ये आपको पूछ रहा है कि निम्न में से कौन प्रथम लोकसभा के निर्विरोध चुनाव गया? तो वो किसके निर्विरोध किया था? अनंत चंद। ओके, बी जो है आपके पास यहाँ पे राइट आंसर है। हिमाचल प्रदेश में राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? तो राज्यसभा की तीन सीटें हैं एंड लोकसभा की चार। ओके, संसद के लिए हिमाचल से कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो अगर बात करें सांसद की तो संसद के लिए कंबाइन होते हैं लोकसभा एंड राज्यसभा के, यानी सेवन मेंबर जो हैं वो चुने जाते हैं। लोकसभा हिमाचल प्रदेश, लोकसभा के लिए हिमाचल प्रदेश से सबसे अधिक बार कौन चुने गए थे? तो सबसे अधिक बार कौन चुने गए थे आपके पास? वो थे आपके पास के डी सुल्तानपुरी। ओके, तो जो आपके पास डी है वो इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास हिमाचल प्रदेश के प्रथम राज्यसभा सदस्य कौन थे? तो प्रथम राज्यसभा सदस्य कौन थे आपके पास? चिरंजी लाल वर्मा। एंड हिमाचल प्रदेश में लोकसभा की कितनी सीटें हैं? चार सीटें। एंड हिमाचल प्रदेश का प्रथम राज्यसभा सदस्य कौन था? तो वो कौन थे आपके पास? चिरंजी लाल वर्मा जी। तो अभी हमने देखा था यहाँ पे। एंड नेक्स्ट है हमारे पास लोकसभा के लिए सर्वाधिक छः बार निर्वाचित होने वाले सदस्य का नाम के डी सुल्तानपुरी। इन्होंने बार बार इसी क्वेश्चन को रिपीट कर दिया है। तो गाइस, या आज की जो वीडियो है उसमें इतने ही क्वेश्चन है। I hope कि आपको काफ़ी कंसेप्ट जो है आपके क्लियर हुए होंगे। आपको इनको यहाँ पे स्टडी करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाता है। तो बेसिकली अगर आप इनको भी स्टडी करोगे तो वो सफिशेंट है, बट अगर यहाँ से आ गया तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो एक बार आप इनको भी ज़रूर यहाँ पे स्टडी करिएगा। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.